साल 2007 में आई कॉमेडी फिल्म वेलकम ने दर्शकों को खूब एंटरेटेन किया। फिल्म के करेक्टर मजरू भाई और उदे भाई के किरदार आइकॉनिक बन गए। फिल्म की सफलता को देखते हुए मेकर्स ने साल 2015 में वेलकम टू लेकर आए। लेकिन ये पहले पार्ट जैसा जादू नहीं दिखा पाई। वेलकम टू में अनिल कपूर और नाना पाटेकर तो शामिल थे लेकिन अक्षे कुमार की जगह जौन इबराहिम ने ली थी और वो राजीव वाला जादू बिखेर पाने में असफल साबित हुए। वही कुछ दिनों पहले वेलकम टू दा जंगल के नाम से अगली फ्रेंचाइजी का एलान कर दिया जो क्रिस्मस 2024 में रिलीज होगी। इस बार फिल्म में अक्षे कुमार भी शामिल होंगे लेकिन नाना पाटेकर और अनिल कपूर नजर नहीं आएंगे। अब सवाल है कि आखिर क्यों बाहर हुए अनिल कपूर और नाना पाटेकर। पाटेकर के बिना वैलकम नहीं हो सकती। उन्हें सबसे पहले फिल्म की पेशकर्स की गई थी। लेकिन बात्चित असफल हो गई। निर्माता फिरोज नाडियाट वाला को तब जटका लगा जब अनिल कपूर ने वैलकम 3 के लिए 18 करोड रुपे की मांग की। सुत्रो ने आगे कहा कि अनिल को लगा कि मजनु की वज़े से वैलकम एक बड़ी फिल्म है और तीसरे पार्ट में अक्षे कुमार के शामिल होने से फिल्म और बड़ी हो जाएगी। उन्हें लगा वो जो पैसे मांग रहे हैं वो उसके हगदार हैं क्योंकि तीसरा करोड रुपे का बिज़्डस करेगी। उन्होंने अपनी बात रखने की कोशिश की लेकिन जब फिरोज ने इंकार कर दिया तो अपनी मर्जी से फिल्म से बाहर हो गए। अक्षे ने भी हस्ट सेप करने और अनिल को वापस लाने की कोशिश की लेकिन अनिल 18 करोड रुप कहस बप एंकार प्रूे से दमा ऐरत कर दिया बाहर होग को वापस दो अदिल्म einer में की की लेकिन येह भी ह खफस्तर談 की का फिरो भी है ये डिल्म से भी हजागर की